डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का channel. तो देखिए ये वीडियो देख रहे हैं आप लोगों को क्लास 10वीं के कैप्सूल कोर्स पार्ट 43 यानी 43वां वीडियो। इससे पहले हम आप लोगों को कैप्सूल कोर्स का 42 वीडियो बना चुके हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप लोग क्लिक करके बारी बारी से देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे क्लास 10वीं की जो हिंदी है गोधूलि, उसका पाठ 5 नागरी लिपि। तो नागरी लिपि में आप लोग को 3 प्रश्न इस वीडियो से आप लोग को एग्जाम में आता है। तो आप लोग को मैट्रिक के 2 शिफ्ट में एग्जाम होगा, तो 3 प्रश्न और 3 प्रश्न आप लोग को मिलाकर दोनों शिफ्ट में 6 नंबर के क्वेश्चन आप लोग को इस वीडियो से आने वाला है। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और ये वीडियो जो अच्छा लगेगा आपको तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे channel को Subscribe नहीं किए Subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए सभी के पास, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और अच्छा से अच्छा रिजल्ट ले आ पाएँ। चलिए देखिए आप लोग को इसमें पहला क्वेश्चन देखते हैं आप लोग को। हालांकि इससे पहले हम आप लोग को पार्ट 4 का बना दिए हैं वीडियो, वो भी नहीं देखे हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, देख लीजिएगा। चलिए यहाँ पे आप लोग को दिए गए पहला, नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें कहाँ से मिलते हैं? तो नागरी लिपि के जो आरंभिक लेख हैं वो मिलता है आप लोग को दक्षिण भारत, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा सी। तो पहला का आप लोग को सी हो गया। चलिए दूसरा देखिए, दूसरा कह रहा है बेतमा दान पत्र किस समय का है? तो बेतमा दान पत्र जो है आप लोग को 1020 ईस्वी का है, यानी ऑप्शन नंबर आप लोग हो जाएगा ए। तो दूसरा का आप लोग को ए हो गया। देखिए जो भी क्वेश्चन हम लेकर आए हैं एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, या तो एग्जाम में पहले आ चुका है, नहीं तो आने की पूरा पूरा संभावना है, उस वैसा प्रश्न ही लेकर आए हैं, तो आप लोग याद रखिए। चल देखिए तीसरा कह रहा है उत्तर भारत से नागरी लिपि के लेख कब से मिलने लगते हैं? तो उत्तर भारत के जो नागरी लिपि का अगर देखिए कब से मिलता है तो ये 8वीं सदी, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ए। तो तीसरा का आप लोग को ये हो गया। चलिए 4 नंबर देखिए, यहाँ पर चौथा प्रश्न कर रहा है आप लोग को गुणाकर मुले। तो देखिए आप लोग जो नागरी लिपि पाठ है उसका लेखक का नाम है गुणाकर मुले। क्या है? गुणाकर मुले। ठीक, देखिए अगर आप लोग को लेखक के नाम में कोई दिक्कत होती है तो इस तरह से तरीके याद कर सकते हैं। नागरी यहाँ पे लिपि है तो देखिए नगर लिपने पे, लिपना मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब पानी डाल के लिपना होता है, मतलब मिट्टी का जहाँ सतह होता है तो, तो मतलब नगर लिपिएगा तो क्या मिलेगा? गुड़ मिलेगा। नगर लिपिएगा तो गुड़, तो, तो गुणाकर मुले जो लेखक हैं ये मतलब किस पाठ के हैं? तो नागरी लिपि के। तो गुणाकर मुले मतलब नगर लिपिएगा तो गुड़ मिलेगा। ठीक, इससे याद रहेगा आप लोग, मूले से मिलेगा। ठीक, तो गुणाकर मुले किस पाठ के लेखक हैं तो ये याद रखिएगा आप लोग को है नागरी लिपि के। ठीक, यहाँ पे नागरी लिपि कह रहा है आप लोग को, जो कि यहाँ पे देख रहे हैं गुणाकर मुले ने मिडिल स्तर की पढ़ाई किस भाषा में की? तो ये भाषा बताएं तो ये भाषा था उनका आप लोग को मराठी भाषा में, यानी ऑप्शन आप लोग को हो जाएगा ए। महाराष्ट्र में ही कहीं वो थे ही। चलिए 5 नंबर देखिए कह रहा है आप लोग को मूल्य, मूल्य मतलब गुणाकर मुले। ठीक, ने अंग्रेजी व हिंदी की पढ़ाई कहाँ पर की? तो अंग्रेजी और हिंदी की पढ़ाई किए थे आप लोग को वर्धा में, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करके वर्धा चले गए थे। ठीक ना। चलिए 6 नंबर देखिए, आप लोग लेखक के जीवन परिचय पढ़े होंगे तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। 6 नंबर प्रश्न कर रहा है नेपाली भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो नेपाली भाषा जो है आप लोगों को किस लिपि में लिखा जाता है? तो ये लिखा जाता है आप लोगों को देवनागरी लिपि में, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, सो सी नहीं डी होगा, तो छठवा का आप लोग को डी हो गया।
सात नंबर देखिए, गुणाकर मूल्य का जन्म कब हुआ था? ये देखिए सुपर डुपर क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से, और ये प्रश्न आप लोग लिख लीजिए कि दोनों सिटी में से तो किसी ना किसी में तो आ ही जाएगा आप लोग। चलिए, गुणाकर मूल्य का जो जन्म हुआ था आप लोग कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ था, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ए। सत्रह का आप लोग को ए हो गया। देखिए मैट्रिक एग्जाम दो शिफ्ट में होता है, फर्स्ट सिटिंग और सेकंड सिटिंग, यानी प्रथम पाली द्वितीय पाली, तो दोनों में से चांस है आप लोग को तो तीन तीन प्रश्न आएगा ही इस पार्ट से, इस पार्ट से छः नंबर का आएगा। जो भी क्वेश्चन भी भी आई है तो आप लोग समझ सकते हैं इसका महत्व कितना है। आठ नंबर देखिए यहाँ पे गुणाकर मूल्य का जन्म कहाँ हुआ था? तो गुणाकर मूल्य का जन्म अभी ही बताएं महाराष्ट्र में हुआ था, यानी ऑप्शन आप लोग जो है ए सॉरी सी हो जाएगा, तो आठवां का आप लोग को सी हो गया। चलिए यहाँ पे देखिए नौ नंबर, नौ नंबर का रहा है इन्होंने किस पुस्तक के पुरानी लिपियों का विस्तृत जानकारी दी है? तो देखिए इनका एक पुस्तक है, उस पुस्तक में क्या किए हैं, बहुत सारा मतलब पुरानी लिपि के बारे में बताए हैं। तो पुस्तक का नाम है आप लोगों का यहाँ पे अक्षर कथा, क्या है नाम उसका? अक्षर कथा। तो उस पुस्तक का नाम है अक्षर कथा, जिसमें बहुत सारा लिपि के बारे में बताए हैं और पुराना पुराना लिपि के बारे में बताए हैं। कौन? तो ये गुणाकर मूल्य जी बताए हैं, यानी ऑप्शन आप लोग का बी, तो नवा का आप लोग को बी हो गया। पाठ नहीं पढ़े हैं तो आप लोग अच्छा से पढ़ लीजिए ताकि आप लोग को एग्जाम में कोई भी दिक्कत ना हो पाए। दस नंबर कर रहा है गुप्तों की राजधानी को क्या कहा जाता है? देखिए गुप्तों की राजधानी को क्या कहा जाता है? तो ये देवनगर। देखिए अब गुप्त गुप्त तो सबसे समझिए, तो ये जो चंद्रगुप्त थे, तो चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त मौर्य नहीं जो मतलब मौर्य वंश के संस्थापक थे, चंद्रगुप्त द्वितीय, तो चंद्रगुप्त द्वितीय को कहा जाता था देव, उनका प्रचलित नाम क्या था? देव, देव, ठीक है। आप पटना को क्या कहा जाता है? मतलब पाटलिपुत्र को, जो पहले पाटलिपुत्र था ना, तो पा, पाटलिपुत्र को क्या कहा जाता है? नगर। तो पाटलिपुत्र नगर है, और देव उनका मतलब प्रचलित नाम है, मतलब नाम है एक, मतलब देव क्या था उनका नाम था, और आप लोग को नगर, तो देवनगर से मिल गया देवनगर, तो इसी तरह से आप लोग को बन गया था देवनागरी, देवनागरी लिपि बन गया था। तो ये कहा जाता है आप लोग को यहाँ पे आप लोग को ये देवनगर यानी गुप्त की राजधानी किसको कहा जाता है? देवनगर को, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा डी, तो दसवां का आप लोग को डी हो गया। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए कह रहा है बंगला लिपि प्राचीन नागरी लिपि की है। देखिए बंगला लिपि जो है प्राचीन नागरी लिपि की क्या है? तो ये देखिए बहन है, क्योंकि गुणाकर मूले जी जो पाठ मतलब उसमें बोले हैं तो कहे हैं, तो गुणाकर मूले जी ये बात बोले हैं कि बांग्ला लिपि जो है नागरी लिपि की पुत्र नहीं, मतलब पुत्री नहीं है, तो कम से कम बहन जरूर है। तो क्या है? बहन है, यानी ग्यारह का आप लोग को हो जाएगा बी, तो ग्यारह का आप लोग को बी हो गया। चलिए यहाँ पे बारह नंबर देखिए कह रहा है केरल के शासकों के द्वारा सिक्कों पर वीर केरलस्य, यहाँ पे ध्यान दीजिए वीर केरलस्य शब्द किस लिपि में लिखा गया है? तो ये नागरी लिपि में लिखा गया था, यानी आप लोग को यहाँ पे ऑप्शन आप लोग जो है ए, तो बारह का आप लोग को ए हो गया नागरी लिपि में, ठीक। चलिए देखिए तेरह नंबर देखिए पहले पहल पहले पहल किन राजाओं के लेखों के, के लिपि नांदी नगरी के नाम दिया गया। तो देखिए जो राजा के लेख मतलब सिक्का पे लेख होता था तो उन, उन, उनको क्या दिया गया? नांदी नगरी नाम दे दिया गया। तो मतलब बताना है आप लोगों को किन राजाओं, मतलब किन राजाओं मतलब वो राजा क्या थे? तो वो आप लोग को विजयनगर के राजा, विजयनगर के राजा जो मतलब देवराय कृष्ण थे, देवराय कृष्ण आप लोग जानते होंगे, ऑप्शन आप लोग जगह यहाँ पे बी, तो तेरह का आप लोग को बी हो गया। चलिए चौदह नंबर का आप लोग को उत्तर भारत की विशेष स्थापत्य शैली को क्या कहा जाता है? जो उत्तर भारत की विशेष स्थापत्य शैली है तो उसको कहा जाता है आप लोगों को नागर शैली, यानी ऑप्शन आप लोग को जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, चौदह का आप लोग को डी हो गया है। पंद्रह नंबर देखिएगा कह रहा है आप लोग को देवनागरी लिपि में मुद्रण में टाइप कब बने? तो ये टाइप दो सदी पहले, यानी दो सौ वर्ष पहले ये टाइप बना, यानी लिखित रूप मतलब कंप्यूटराइज मतलब छपने लगा दो सौ वर्ष पहले, यानी ऑप्शन आप लोग यहाँ पे ए, तो पंद्रह का आप लोग को ए हो गया। देखिए हालांकि ये जो पढ़िएगा आप लोग एकदम शुरू शुरू में ही पढ़ लीजिएगा, तो दो सदी में दो सौ साल पहले। यहाँ पे देखिए सोलह नंबर कह रहा है आप लोग को नागरी लिपि कब एक सर्वदेशिक लिपि बनी। सर्वदेशिक मतलब समझ सभी देशों में चलने वाला तो लिपि थी, तो कब? तो देखिए जो नागरी लिपि था सर्वदेशिक लिपि कब था? तो ये आप लोग को आठवीं और ग्यारहवीं सदी में सर्वदेशिक यानी सभी देशों में यही चल रहा था नागरी लिपि, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ए, सॉरी ए नहीं सी हो जाएगा, तो सोलह का आप लोग को सी हो गया। सत्रह देखिए कह रहा है पहले दक्षिण भारत की नागरी लिपि क्या कहलाती थी? तो जो पहले दक्षिण भारत की नागरी लिपि थी वो क्या कहलाती थी? तो वो कहा जाता था सिद्धम, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, तो आप लोग को सत्रह का डी हो गया। चलिए अठारह देखिए गुणाकर मूल्य ने विभिन्न विषयों पर कितने निबंध लिखे? देखिए विभिन्न विषय पच्चीस सौ से अधिक निबंध लिख चुके हैं। निबंध देखिए पच्चीस साल में, देखिए इनको कैसे आप लोग महान कहेंगे, पच्चीस वर्ष में ये पच्चीस सौ निबंध लिख चुके थे, पच्चीस सौ लेख लिख चुके थे, ठीक ना। अच्छा अगर पुस्तक कहेगा तो पुस्तक भी ये लिखे हैं और भी रचना भी लिखे हैं, ठीक ना। चलिए यहाँ पे आप लोग तो जान गए ये पच्चीस सौ से अधिक कृति है या पुस्तक मतलब रचना लिखे थे, यानी अठारह का आप लोग को बी हो जाएगा। चलिए उन्नीस नंबर देखिए आप लोग, उन्नीस नंबर कह रहा है आप लोग को भारतीय लिपियों की कहानी किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो भारतीय लिपियों की कहानी ये रचना लिखा गया है किसके द्वारा या कौन लिखा है? तो ये लिखे थे गुणाकर मूल्य, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ए, तो आप लोग को उन्नीस का ए हो गया। हालांकि आप लोग जैसे नागरी लिपि है ना, नागरी लिपि या नागरी लिपि तो गुणाकर मूल्य द्वारा ही लिखा गया है, आप लोग को उन्नीस का ए हो गया। बीस नंबर देखिए इस्लामी शासक का आरंभ काल, तो इस्लामी शासक के आरंभ काल क्या है? तो आरंभ काल है आप लोगों को ये बारहवीं सदी से, यानी ऑप्शन आप लोग जो है ए, तो आप लोग को बीस का ए हो गया। चलिए इक्कीस नंबर देखते हैं। इक्कीस नंबर यहाँ पे कह रहा है गुणाकर मूल्य की मृत्यु कब हुई? तो गुणाकर मूल्य की मृत्यु हुआ था दो हज़ार नौ में, जो कि अब से अभी मतलब फिलहाल में मतलब बारह वर्ष पहले, तेरह वर्ष पहले आप लोग को ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप लोग को डी हो जाएगा। तो इक्कीस का आप लोग को डी ये याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे देखिए बाईस नंबर, किस शासक ने अपने शीशे सिक्के, सिक्का होता है ना सिक्का, तो अपने सिक्का पर क्या राम सीता की आकृति नागरी लिपि में लिखा, जिसे रामसीय शब्द कहा। इसे देखिए उसमें रामसीय लिखा था, राम सीता का चित्र भी था उस शीशा में, मतलब शीशा नहीं सिक्का में, उस सिक्का में राम सीता का चित्र भी था और नाम रखा था वहाँ पे रामसीय, मतलब राम और सीता। तो ये किस मतलब शासक मतलब राजा कौन था, कौन सा ये सिक्का चलवाया था? ये था अकबर, यानी आप लोग को ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा बाईस का सी, अकबर ने चलवाया था, ठीक, याद रखिएगा। ये सुपर डुपर क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम की दृष्टि से।
तेईस नंबर देखिए, नागरी लिपि शीर्षक निबंध के निबंधकार, देखिए निबंध के निबंधकार कौन है, मतलब नागरी लिपि किसके द्वारा, ये क्या है पहले ये जान लीजिए। नागरी लिपि लिपि जो है आप लोग को ये निबंध है, ललित निबंध है, लेकिन ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो गुणाकर मूले, जो कि ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ए, तेईस का आप लोग को ए, हालांकि आप लोग जान गए होंगे, तो गुणाकर मूले द्वारा नागरी लिपि लिखा गया है। चलिए यहाँ पे देखिए चौबीस नंबर कह रहा है आप लोग को नागरी लिपि शीर्षक पाठ किस पुस्तक से लिया गया है, तो ये पुस्तक है आप लोगों को भारतीय लिपियों की कहानी, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा बी, तो चौबीस का आप लोग को बी हो गया, भारतीय लिपियों की कहानी से लिया गया है नागरी लिपि, ठीक ना। चलिए ये मत आप लोग थोड़ा सा ये बच्चे लोग इस पर जा सकता है। अक्षर कथा, अक्षर कथा क्या था, ये पुस्तक था किसका, गुणाकर मूल्य जी का, लेकिन ये जो पुस्तक ये, ये भी था भारतीय लिपियों की कहानी। तो जो अक्षर कथा है, मतलब अक्षर कथा में बहुत सारा लिपि के बारे में लिखा गया है, लेकिन नागरी लिपि जो पाठ है इससे नहीं लिया गया है, ये लिया गया है भारतीय लिपियों की कहानी से, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा आप लोग ऑप्शन नंबर बी, तो चौबीस का आप लोग को बी हो गया। चलिए पच्चीस नंबर देखिए, मराठी भाषा की लिपि कौन सी है, तो मराठी भाषा की जो लिपि है आप लोग को यहाँ पे देवनागरी है, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा यहाँ पे सी, तो पच्चीस का आप लोग को सी हो गया देवनागरी, ठीक, हिंदी का भी देवनागरी ही है। चलिए यहाँ पे देखिए छब्बीस नंबर, हालांकि आप लोग जो परीक्षा देते थे पहले, अब तो मैट्रिक में नहीं आता है लिखने के लिए, तो पहले लिखता था लोग देवनागरी, जैसे हम लोग जब एग्जाम दिए थे तो उस समय लिखे थे देवनागरी लिपि, मतलब जो पहले लिखना होता था आप किस लिपि में लिखना चाहते हैं तो देवनागरी। जैसे देखिए आप लोग कैसे होता है, मतलब लिपि क्या होता है समझने की कोशिश कीजिए। जैसे मान लीजिए लिख रहे हैं इस तरह से, तुम क्या कर रही हो, इस तरह से लिखना है आप लोग को, इस तरह से लिख दिए तुम क्या कर रही हो। तो आप व्हाट्सएप पे क्या करते हैं आप लोग, लिखते हैं तुम क्या कर रही हो, इस तरह से लिखते हैं कि नहीं रही हो, इस तरह से लिखते हैं आप लोग। तो अब बताइए ये जो भाषा हुआ, ये जो लेख लिखे, मतलब लिपि क्या है, मतलब कोई किसी मतलब जो अक्षर होता है तो अक्षर के लिखित रूप देते हैं, तो लिखित मतलब लिख के देते हैं। तो ये हो गया आप लोग को रोमर लिपि, ये क्या हुआ रोमर लिपि। और जो ऊपर में लिखे हैं हिंदी में ये तुम क्या कर रही हो, तो, तो ये, ये लिखे हैं आप लोग को देवनागरी लिपि। तो दोनों को देखिए दोनों हिंदी ही हैं और दोनों का मतलब एक ही है, लेकिन आप लोग को दोनों का लिखावट देखिए अलग अलग है। तो ये आप लोग रोमर लिपि में है और ये देवनागरी, तो लिपि चेंज है, ठीक ना। चलिए भाषा मत दोनों तो हिंदी ही था, ठीक। चलिए आप लोग व्हाट्सएप पे उसी तरह से चैटिंग करते हैं आप लोग लोग, ठीक ना। चलिए देखिए छब्बीस नंबर देखिए कह रहा है आप लोग को टकसाल का संबंध है, टकसाल का संबंध किससे है, तो टकसाल का संबंध है आप लोग को सिक्कों से, यानी ऑप्शन आप लोग को जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तो छब्बीस का आप लोग को ए हो गया। सत्ताईस नंबर देखिए कह रहा है श्रवण बेल गोला स्थान का संबंध है। श्रवण बेलगोला जो है स्थान, ये मतलब किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है आप लोग को जैन धर्म। जैन धर्म के प्रवर्तक कौन है या संस्थापक? तो ये मतलब जो मतलब बुद्ध महावीर कह सकते हैं या मतलब स्वामी महावीर कहिए, स्वामी महावीर कह सकते हैं जैन धर्म के प्रवर्तक, यानी जो कि बिहार से ही थे, याद रखिएगा, ठीक ना। ऑप्शन आप लोग यहाँ पे हो जाएगा ए। चलिए सत्ताईस के हो गया। अट्ठाईस नंबर देखिए करें सिद्धम क्या है? तो देखिए ये भी सुपर डुपर क्वेश्चन कोई बार एग्जाम में आया हुआ है, ये जान लीजिए। सिद्धम क्या है? तो एक प्रकार का लिपि है, ये लिपि का ही एक नाम है, जैसे देवनागरी लिपि है, नागरी लिपि है, उसी तरह से रोमन लिपि है, आप लोग को फारसी लिपि है, या आप लोग को मतलब अन्य लिपि भी है, जैसे मान लीजिए गुरुमुखी लिपि भी है, तो उसी तरह का ये सिद्धम क्या है? तो लिपि है। ये लिपियों के प्रकार, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा डी, और अट्ठाईस का आप लोग को डी हो गया। उनतीस नंबर के देखिए कह रहे हैं किसे देवनागरी की संज्ञा दी गई है? देवनागरी मतलब देवता की नगरी, देवनागरी मतलब देवता की नगरी, तो देवताओं की नगरी किसे कहा जाता है आप लोग को? काशी को, यानी ऑप्शन आप लोग यहाँ बी, तो उनतीस का आप लोग को बी हो गया। चलिए तीस नंबर देखिए कह रहा है आप लोग को हिंदी के आदि कवि कौन है? हिंदी के आदि कवि, तो हिंदी के आदि कवि हैं आप लोग को सहपा सर सरहपाद, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तो तीस का आप लोग को ए हो गया। इकतीस नंबर देखते हैं। और हाँ, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं Subscribe कर लीजिए, क्योंकि आप लोग जान लीजिए हम एक यूट्यूबर हैं नहीं हैं, हम एक टीचर हैं, और टीचर हैं तो ये जो चैनल है, है मेरा, सिर्फ चैनल नहीं आपकी एक फैमिली है, और इस फैमिली को सपोर्ट करना और इस फैमिली को बड़ा करना ये आपका दायित्व है। तो इसलिए आप इस फैमिली को सपोर्ट कीजिए ताकि ये फैमिली आ, आगे और भी बड़ा हो जाए और बड़ा होकर आपके लिए और भी अच्छा से अच्छा काम करे। तो आप लोग चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, और आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिएगा, स्टेटस भी लगा दीजिएगा ये वीडियो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और देखकर जो भी बच्चा अस्सी परसेंट से ऊपर रिजल्ट लाना चाहते हैं वो मेरा सारा वीडियो अगर देख लेगा तो काफ़ी मदद उसको मिल जाएगा, कहीं से कोई दिक्कत ही नहीं होगा। हर विषय में हम बता दिए हैं कितना नंबर का आता है और मेरे वीडियो से कितना कितना टच करेगा। आप लोग एग्जाम बाद में मिला सकते हैं कि हम गलत बोल रहे हैं कि सही बोल रहे हैं। यहाँ पे देखिए आप लोग, यहाँ पे आप लोग से मोबाइल नंबर हम अपना दे रखे हैं जिस पे आप लोग मैसेज कर सकते हैं। मैसेज कीजिएगा अपना नाम और क्लास और आप लोग जिला का नाम, ठीक, ये तीनों सेंड कीजिएगा, आपको हम ग्रुप में ज्वाइन कर देंगे, नहीं तो आप लोग डायरेक्ट भी ज्वाइन हो सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। चलिए इकतीस नंबर देखते हैं आप लोग को, अमोघ वर्ष कौन था? तो अमोघ वर्ष कौन था? तो ये थे आप लोग को प्रख्यात राष्ट्रकूट राजा, यानी ऑप्शन आप लोग हो जाएगा बी। तो आप लोग को राजा या शासक याद रखेंगे, इससे कर लेंगे सही अमोघ वर्ष, ठीक, इकतीस का बी हो गया। देखिए बत्तीस नंबर कर रहा है मिहिर भोज की ग्वालियर की प्रशस्ति किस भाषा में है? तो मिहिर भोज भी एक शासक थे, तो ये उनका ग्वालियर की प्रशस्ति जो मतलब भाषा है वो किस भाषा में, मतलब भाषा का नाम बताएं तो भाषा है आप लोग को संस्कृत, यानी ऑप्शन आप लोग को जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तो बत्तीस का आप लोग को सी हो गया। तैंतीस नंबर देखिए बेतमा कहाँ है? तो बेतमा आप लोग को बताना है, तो बेतमा है आप लोग को इंदौर के पास, और इंदौर आप लोग को कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में, जो कि बेतमा है आप लोग को मध्य प्रदेश, ऑप्शन आप लोग जाएगा यहाँ पे ए। चल देखिए उसके बाद देखिए कह रहा है आप लोग को चौंतीस नंबर, दक्षिण भारत के पांड्य प्रदेश के किस राजा के पलियन ताम्रपत्र मिले? देखिए ये आपके किस भाषा के मतलब किस राजा बताना है, भाषा नहीं बताना राजा, तो वो कौन से राजा हैं जिन जिनका ताम्रपत्र मिला है, तो वो राजा हैं आप लोगों को यहाँ पे राजा वरगुण, यानी ऑप्शन आप लोग को जाएगा बी, तो चौंतीस का आप लोग को बी हो गया। तो चौंतीस नंबर ही आज का आप लोग को लास्ट क्वेश्चन था, लास्ट क्वेश्चन आप लोग देख लिए, लेकिन आप लोग सभी को बता दीजिए vsk vidyasagar singh channel पे जो भी पढ़ाई हो रहा है इंटर मैट्रिक के, और अच्छा से अच्छा मार्क्स लाने के लिए आप लोग को बहुत कम समय में अच्छी तैयारी हो जाएगी, इसलिए आप लोग चैनल भी Subscribe कर लीजिए ताकि मेरा सब वीडियो पहुंच जाए आपके पास। और आप लोग सबको बता दीजिए कि इसी चैनल से तैयारी भी करना है। आप लोग को whatsapp group से जोड़ सकते हैं या दूसरे को भी ग्रुप का नंबर दे सकते हैं, नहीं तो मेरा नंबर दे दीजिए ताकि सबको सपोर्ट होते रहे, मिलता रहे। तो ठीक है, आप लोग को कल के वीडियो में मिलते हैं यानी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।